नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका विन्ध्या टाइम्स में। मेरा नाम है आयुष आनंद। सतना से एक बार फिर से दबंगों द्वारा दलितों के साथ मारपीट का मामला सामने आया है। इतना ही नहीं, दबंगों ने ग्राम सभा के दौरान दलित महिला सरपंच को भी लाठियों से पीटा। इस दौरान बीच बचाव करने आए लोगों को भी लात जूतों से पिटाई की गई है। आपको बता दें कि मामला मैहर के नादन देहात थाना अंतर्गत ग्राम जरियारी का है, जहां पर शासन के निर्देशों के तहत शुक्रवार को ग्राम सभा का आयोजन किया गया था। आरोप है कि इसी दौरान नवनिर्वाचित सरपंच ललिता बौद्ध के साथ गांव के दबंग चंद्र प्रकाश उर्फ छोटू पटेल ने अपने साथियों के साथ पहुंचकर विवाद किया और फिर मारपीट की। ग्राम सभा में अन्य लोग भी मौजूद थे जो कि बचाव करने आए थे, उन्हें भी पीटा गया। मूल रूप से यह महिला सरपंच साकेत बताई जा रही हैं, लेकिन इन्होंने खुद को ओबीसी बताकर चुनाव लड़ा और जीत भी गई। दरअसल इन्होंने बौद्ध धर्म अपना रखा है। कथित नियमानुसार अगर एससी द्वारा बौद्ध धर्म अपनाया जाता है तो वह ओबीसी माना जाता है। इसको लेकर चुनाव के वक्त सरला साकेत ने ओबीसी के तौर पर चुनाव लड़ा। जरियारी पटेल बहुल्य है और साकेत यहाँ तुलनात्मक रूप से कम है, फिर भी सरला साकेत चुनाव जीत गई। यही कसक विवाद की वजह बनी और बहुसंख्यक रूप से दबंगों ने महिला सरपंच से मारपीट कर अपने मन की भड़ास निकाली। पूरे मामले में नादान देहात थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर चार लोगों को हिरासत में ले लिया है। पीड़ितों का आरोप है कि पुलिस ने अन्य आरोपियों का नाम एफआईआर में न तो शामिल किया है और न ही उनको गिरफ्तार किया है। वहीं पूरे मामले की जांच पुलिस ने शुरू कर दी है। सरपंच सहित गांव के दलितों की मांग है कि सभी लोगों का नाम एफआईआर में शामिल कर उन्हें गिरफ्तार किया जाए। वहीं पुलिस ने आरोपियों को छोड़ने के बारे में सफाई देते हुए कहा कि आरोपियों को गिरफ्तारी सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबंधात्मक रूप से कार्रवाई शुरू कर दी गई है। धारा एक सौ इक्यानवे लगाई गई है ताकि आरोप को गिरफ्तार करके मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जा सके। इधर जब तहसीलदार कोर्ट में आरोपियों को पेश किया गया तो वो रात के सात बज चुके थे। सात बज चुके थे। इस समय रात को जेल में नहीं भेजा जा सकता था और न ही रात को थाने में रखा जा सकता था। ऐसे में आरोपियों को छोड़ दिया गया। बहुत बहुत धन्यवाद।